नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि zielu cream का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, zielu cream को कैसे लगाना चाहिए और zielu cream की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि zielu cream को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। zielu cream एक एंटीफंगल दवा है। zielu cream का उपयोग फंगल इन्फेक्शन होने पर किया जाता है। त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर त्वचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और त्वचा में जख्म आदि लक्षण दिखाई देने लगते हैं। इसके अलावा फंगल इन्फेक्शन होने पर त्वचा पर पपड़ी जमना, त्वचा का पपड़ी बनकर उतरना, त्वचा में दरारें होना, त्वचा का कुछ हिस्सा सफेद व नरम होना आदि लक्षण भी फंगल इन्फेक्शन होने पर हो सकते हैं। फंगल इन्फेक्शन शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। फंगल इन्फेक्शन नाखूनों और जांघों में भी हो सकता है, इसलिए नाखूनों और जांघों के फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर zielu cream को लगाने की सलाह दे सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि zielu cream को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। zielu cream को लगाने से पहले आपको अपने हाथों और प्रभावित एरिया को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए और हाथों व प्रभावित एरिया को अच्छी तरह सुखाने के बाद zielu cream की एक पतली लेयर प्रभावित एरिया पर एक उंगली की मदद से हल्के हाथ से फैलाकर लगानी चाहिए और zielu cream को ज्यादा रगड़ कर नहीं लगाना चाहिए। zielu cream को लगाने के बाद आपको अपने हाथों को साबुन की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए ताकि इन्फेक्शन दूसरी जगह पर ना फैले। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर zielu cream को दिन में एक ही बार लगाने की सलाह देते हैं। डॉक्टर zielu cream को एक सप्ताह से लेकर दो सप्ताह तक लगातार लगाने की सलाह दे सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि zielu cream की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में zielu cream की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में zielu cream की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे त्वचा में जलन, त्वचा में खुजली, त्वचा में रेडनेस, त्वचा में सूजन और त्वचा की एक पतली लेयर पपड़ी बनकर उतर सकती है। अगर आपको zielu cream को लगाने के बाद त्वचा में बहुत तेज खुजली, जलन, त्वचा पर सूजन, त्वचा पर रेडनेस, त्वचा पर रैशेस या त्वचा पर छाले होना और त्वचा पर सुई चुभने जैसी संवेदना ज्यादा होती है या ऐसा कोई लक्षण लगातार बना रहता है तो ये लक्षण zielu cream की वजह से एलर्जी होने पर भी हो सकते हैं। यदि आपको zielu cream को लगाने के बाद ऐसा कोई लक्षण लगातार बना रहता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि zielu cream को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। फंगल इन्फेक्शन एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को फैल सकता है, इसलिए जब तक फंगल इन्फेक्शन अच्छी तरह से ठीक न हो जाए तब तक संक्रमित व्यक्ति के कपड़ों और शारीरिक संपर्क में आने से बचना चाहिए। zielu cream को आंख, नाक, मुंह और वजाइना के अंदर लगाना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए zielu cream को आंख, नाक, मुंह और वजाइना के अंदर नहीं लगाना चाहिए। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि zielu cream प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं, इसलिए ज्यादातर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को zielu cream को न लगाने की ही सलाह देते हैं। लेकिन ज्यादा जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को zielu cream को लगाने की सलाह दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका zielu cream से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।